रेलवे परीक्षा 2018 एएलपी एंड टेक्नीशियन के एग्ज़ाम स्टार्ट हो चुके हैं। ऐसे में मन में ये सवाल उठता है कि कितने अभ्यर्थी आखिर सीबीटी फर्स्ट को क्लियर करके सीबीटी सेकंड में जा पाएंगे, जिसमें कि कुल आपके फॉर्म अप्लाई किए गए थे लगभग सैंतालीस लाख, तो उसमें से कितने अभ्यर्थी आगे जा पाएंगे सीबीटी सेकंड के लिए। और जो नेक्स्ट बात आती है वो ये कि मिनिमम कितने नंबर आपको चाहिए सीबीटी फर्स्ट को क्लियर करने के लिए ताकि आप सीबीटी सेकंड में बैठ पाएँ। तो इस वीडियो के अंदर हम जानेंगे इन्हीं कुछ मेन सवालों के जवाब। लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ्यूचर में आने वाले गवर्नमेंट जॉब की वैकेंसी से संबंधित अपडेट्स, जो कि आपकी हर एक गवर्नमेंट जॉब की वैकेंसी को लेकर होते हैं, उनसे संबंधित अपडेट सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ दबाएं नोटिफिकेशन बेल के आइकन को ताकि आपसे कोई भी अपडेट मिस ना हो पाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो सबसे पहली बात, जो वैकेंसीज आपकी थी वो पहले दी गई थी छब्बीस हज़ार पाँच सौ दो, लेकिन उनको बढ़ाकर बाद में कर दिया गया साठ हज़ार, जो कि लगभग दोगुना से भी अधिक है। तो ऐसे में अब जो सीबीटी सेकंड के अंदर प्रवेश लेने वाले विद्यार्थी हैं उनकी संख्या भी डेफिनेटली बढ़ेगी और वो भी दोगुना से अधिक होगी। और नेक्स्ट बात जो है कि सीबीटी वन के लिए कट ऑफ जो है वो भी थोड़ी कम रहेगी। जब एएलपी एंड टेक्नीशियन का नोटिफिकेशन जारी किया गया था तो उस समय लगभग आठ नंबर पेज पर आपको यह बताया गया था कि जितनी वैकेंसीज आपको दी गई हैं उसके पंद्रह गुना विद्यार्थियों को सीबीटी सेकंड के लिए सेलेक्ट किया जाएगा। अर्थात पहले आपको जो छब्बीस हज़ार पाँच सौ दो वैकेंसी दी गई थी उस हिसाब से अगर उसको पंद्रह से मल्टीप्लाई किया जाए तो लगभग आता है तीन लाख सत्तानवे हज़ार पाँच सौ के आसपास आता है। मतलब लगभग चार लाख अभ्यर्थियों को सेकंड सीबीटी एग्ज़ाम के लिए सेलेक्ट किया जाना था, लेकिन बाद में आपके लिए साठ हज़ार वैकेंसीज कर दी गई। तो अब ऐसे में इसके पंद्रह गुना अर्थात साठ हज़ार गुना पंद्रह करेंगे तो लगभग नौ लाख अभ्यर्थी सीबीटी सेकंड के लिए सेलेक्ट किए जाएंगे। तो कुल सैंतालीस लाख फॉर्म अप्लाई किए गए थे, जिनमें से नौ लाख अभ्यर्थी जो हैं वो सीबीटी सेकंड के लिए सेलेक्ट किए जाएंगे। और सेकंड बात जो आती है कि सीबीटी फर्स्ट को पास करने के लिए मिनिमम पास मार्किंग कितनी रखी गई है अलग-अलग कैटेगरी के लिए, और सीबीटी फर्स्ट के लिए कट ऑफ कितनी रहेगी। आपका एग्ज़ाम टोटल पिचहत्तर नंबर का होगा, ये तो आप सभी जानते हैं। तो एक बार देख लेते हैं कि जो रेलवे द्वारा मिनिमम पास मार्किंग रखी गई है सभी कैटेगरी के लिए वो कितनी है। तो आप इस टेबल में देख सकते हैं कि जो जनरल के लिए है वो चालीस परसेंट मिनिमम मार्क्स हैं, मतलब पिचहत्तर में से आपको तीस नंबर तो पास मार्किंग के लिए लाने ही होंगे। और ओबीसी के लिए तीस परसेंट मार्किंग रखी गई है, मतलब पिचहत्तर में से बाईस पॉइंट पाँच नंबर आपको लाने अनिवार्य हैं केवल पास होने के लिए। और सेकंड है एससी, एससी में भी ओबीसी के समान ही है। और नेक्स्ट है एसटी, एसटी में आपको मिनिमम पच्चीस परसेंट नंबर लाने होंगे, मतलब पिचहत्तर में से अट्ठारह पॉइंट पाँच नंबर अगर आप लाते हैं तो ये आपकी पास मार्किंग होगी। यह ओनली पास मार्किंग है, ना कि कट ऑफ। कट ऑफ के बारे में बात हम अब करने वाले हैं। तो यह नंबर रेलवे द्वारा निर्धारित किए गए हैं सिर्फ पास होने के लिए, ओनली पास मार्किंग। आपको जो कट ऑफ पहले बताई गई थी वो कट ऑफ थोड़ी ज़्यादा थी क्योंकि उस समय छब्बीस हज़ार पाँच सौ दो वैकेंसीज थी, लेकिन अब साठ हज़ार वैकेंसीज कर दी गई हैं तो डेफिनेटली कट ऑफ में थोड़ा फ़र्क आया है। तो देख लेते हैं कि कट ऑफ क्या रहेगी।
तो सीबीटी फर्स्ट को क्लियर करके सीबीटी सेकंड में जाने के लिए जो संभावित कट ऑफ है वो लगभग कुछ इस प्रकार से रहेगी। आप देख सकते हैं इस टेबल के अंदर जो जनरल वाले हैं उनके लिए लगभग पिचहत्तर में से अगर आप अड़तीस नंबर ले आते हैं तो आप फर्स्ट को क्लियर कर जाएंगे और सेकंड सीबीटी में बैठने के लिए आप क्वालिफाई कर पाएंगे। और जो ओबीसी वाले हैं वो लगभग छत्तीस पॉइंट पाँच नंबर पर सेकंड के लिए क्वालिफाई कर जाएंगे। और एससी वाले भी छत्तीस पॉइंट पाँच या छत्तीस के आसपास नंबर अगर वो ले आते हैं तो वो भी सीबीटी सेकंड के लिए क्वालिफाई कर जाएंगे। और इसी प्रकार एसटी वाले पिचहत्तर में से अगर चौंतीस नंबर लेकर आते हैं तो सीबीटी सेकंड में बैठ पाएंगे। तो यह है एक्सपेक्टेड कट ऑफ। थोड़ा बहुत अंतर हो सकता है एक डेढ़ नंबर का, लेकिन इससे ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, आपकी कट ऑफ लगभग यही रहेगी। उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको कोई और सवाल है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। और नेक्स्ट बात, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ्यूचर में आने वाले गवर्नमेंट जॉब की वैकेंसी से संबंधित पल पल के अपडेट्स सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।